जम्मू यूनिवर्सिटी में पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए इस बार भी स्टूडेंट्स को देना होगा Cuet entrance test. नमस्कार, परफेक्ट टाइमलाइन में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मीमांसा शर्मा। अगर कोई भी स्टूडेंट्स पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहता है और वो जम्मू यूनिवर्सिटी में पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहता है तो उसको Cuet यानी कि कॉमन यूनिवर्सिटी entrance test देना होगा, उसी के द्वारा उसकी एडमिशन जो है वो हो पाएगी। आपको बता दें कि इसकी लास्ट डेट जो है वो कुछ ही दिन रह चुके हैं इसकी लास्ट डेट के लिए। तो कब इसकी लास्ट डेट है, अगर इसकी आप पूरी जानकारी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनना। आपको बता दें कि बच्चों को एडमिशन्स लेने के लिए इस पीजी कोर्सेज में Cuet entrance test इस बार भी देना होगा। कॉमन यूनिवर्सिटी entrance test देके ही इसी के द्वारा उनकी एडमिशन्स जो है वो पॉसिबल हो पाएंगी पीजी कोर्सेज में। और इसकी लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो 24 जनवरी 2024 को फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, वो पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहता है तो 24 जनवरी से पहले पहले फॉर्म जो है वो भर दे। और अगर हम बात करें फ़ीस भरने की लास्ट डेट की तो 25 जनवरी 2024 को फ़ीस भरने की लास्ट डेट है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो जल्द से जल्द पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहता है तो जल्द से जल्द फॉर्म फिल कर दे। 24 जनवरी को लास्ट डेट है और फीस फिल करने की 25 जनवरी लास्ट डेट बताई जा रही है। और अगर किसी के फॉर्म में कोई करेक्शन करनी है, जैसे किसी तरह की गलती हो जाती है फॉर्म फिल करने में, उसके बाद करेक्शन का टाइम मिलता है, तो वो टाइम आपको बता दें 25 जनवरी से लेके उनतीस जनवरी तक की लास्ट डेट है, यानी कि twenty seven January, sorry twenty seven जनवरी से लेके ट्वेंटी नाइन जनवरी तक आपकी करेक्शन की डेट है। अगर कोई गलती हो जाती है तो आप इस इन्फॉर्मेशन को जितना हो सके शेयर भी करना, क्योंकि स्टूडेंट्स को काफ़ी रहता है कि कब ऐसी कोई नोटिफिकेशन आएगी, तो ये नोटिफिकेशन जो है वो आ चुकी है। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर कोई एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहता है तो वो एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होगा वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की वेबसाइट में जाकर वहां से एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड होगा। और उसकी डेट आपको बता दें 7 मार्च को एडमिट कार्ड जो है वो आपका डाउनलोड होगा। वो भी काफ़ी दूर है, लेकिन अभी आपको बता दें कि अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो 24 जनवरी तक आखिरी डेट बताई जा रही है, तो जल्द से जल्द आप फॉर्म फिल जो है वो कर लीजिए। इसके अलावा आपको बता दें कि आपका एक जो है ऑनलाइन टेस्ट जो होता था वो ऑनलाइन टेस्ट आपका एक, एक घंटा और 45 मिनट्स का होगा, यानी कि one hours and forty five minute का आपका टेस्ट होगा जो ऑनलाइन टेस्ट होगा। और अगर कोई भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो ज़रूर इस फॉर्म को जो है वो फिल कर दे। इसके अलावा आपको बता दें कि P G C U E T Samarth A S C dot in इस वेबसाइट में जाएं और अपनी जानकारी अगर कोई भी लेना चाहता है तो वो इस वेबसाइट में जाके जितनी भी जानकारी है वो ले ले। और अगर आप वेबसाइट इस वेबसाइट में जाके अपना फॉर्म जो है वो भी फिल कर सकते हैं। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है अपना फॉर्म फिल कर सकता है, तो वो उसके लिए जो वेबसाइट हम बता दें आपको, वेबसाइट है P G C U E T dot Samarth dot A S C dot in पर जाए और इस वेबसाइट में जाके अपनी आवेद इस वेबसाइट में जाके आवेदन करे, अपनी जो भी उसको फॉर्म फिल करना है तो इस पूरी वेबसाइट में जाके पूरी जानकारी जो है वो डिटेल में प्राप्त कर सकता है। और अगर हम बात करें कि अलग अलग कोर्सेज, कितने कोर्सेज हैं जो Cuet के दौरान उसमें एडमिशन होगी, तो 40 कोर्सेज बताए जा रहे हैं, 40 के करीब कोर्सेज हैं जिनकी आप एंट्रेंस दोगे, Cuet entrance test दोगे, उसके बाद आपकी एडमिशन्स होगी। और आपको बता दें कि अगर कोई बच्चा, अगर किसी सीट में वैकेंसी बच जाती है, यानी कि जैसे कि किसी भी सीट में कितनी भी सब्जेक्ट्स होंगे, कितनी भी सीट्स होंगी, अगर बच जाती है और उसके बाद बच्चे को कैसे admission मिलेगी, तो उसकी जानकारी आपको दे देगी। आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स देखे जाएंगे, उसके बाद आपको किसी भी सब्जेक्ट में, आपके इंटरेस्ट इंटरेस्टेड सब्जेक्ट में आपको admission मिल जाएगी। तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी। इस बार भी जम्मू यूनिवर्सिटी में Cuet यानी common entrance common university entrance test होगा, उसके दौरान ही आपकी admission जो है वो उसके द्वारा ही की जाएगी, आपके मार्क्स देख के। और अगर कोई सब्जेक्ट में सीट वेकेट बच जाती है, कोई बच्चा जो है, बच्चे कम बच्चे ज़्यादा कम पड़ जाते हैं लेकिन सीट्स बच जाती है, तो उसकी आपको बता दें कि आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स देखे जाएंगे, उसके द्वारा आपकी admission जो है वो की जाएगी। ये पूरी जानकारी मैंने आप तक पहुंचा दी है कि किस तरह से आपकी Cuet entrance test होगा जम्मू यूनिवर्सिटी में। अगर आपको पीजी courses में, किसी भी पीजी कोर्स में आपको admission लेनी है, तो इसकी आखिरी डेट फॉर्म फिल करने की 24 जनवरी है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो जल्द से जल्द अपना फॉर्म जो है वो फिल कर दे। और इनकी वेबसाइट आपको बता दूं, PG PG C U E T dot Samarth dot A S C dot in पे जाएँ और अपने जो भी आवेदन है वहाँ पे करें और अपनी सारे डाउट्स भी क्लियर कर लें और अपना जल्द से जल्द फॉर्म जो है वो फिल कर लें। अगर आप भी पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट में इंटरेस्टेड हैं, अगर आप पीजी कोर्स करना चाहते हैं तो आप जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिल करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके नोन में कोई भी बच्चा है जो जिसकी ग्रेजुएशन हो गई है, जो आगे पढ़ना चाहता है, तो उस तक ये वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अपनी राय कमेंट सेक्शन में दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए परफेक्ट टाइमलाइन के साथ बने रहें। धन्यवाद।